Hello friends, welcome to the class. आज के क्लास में हम करेंगे इस Morphology Of Flowering Plant के सेशंस को आगे बढ़ाते हुए आज जो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होगा वो मेनली होगा फ्लावर्स को लेकर। यानी हमने अब तक इस Morphology Of Flowering Plant में, ये जो चैप्टर है आपका, इस Morphology Of Flowering Plant में हमने मॉर्फोलॉजी ऑफ Root कर लिया है, मॉर्फोलॉजी ऑफ Stem कर लिया है एंड मॉर्फोलॉजी ऑफ Leaf भी कर लिया है। ये तीनों क्या थे? Vegetative parts of the plant, vegetative parts हैं। हमने वेजिटेटिव पार्ट्स कर लिए हैं। जो आज हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होने वाला है वो है इस इन्फ्लोरेसेंस एंड Flower को लेकर, यानी कि आज के हम डिस्कशन में Flower and Inflorescence डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपने एनसीईआरटी बुक को लेकर। होप सो आपके पास भी आपकी एनसीईआरटी बुक ओपन होगी। नाउ सी, सबसे पहले एनसीईआरटी इन्फ्लोरेसेंस के बारे में बताती है। तो सबसे पहले चीज़ कि इन्फ्लोरेसेंस होता क्या है, और इन्फ्लोरेसेंस में हम डिस्कस करेंगे कि Flower, Flower बार बार यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझ लें कि आखिर Flower क्या होता है। देखिए, a flower is a modified shoot. Flower क्या है? एक मॉडिफाइड शूट है, या आप कह लें कंडेंस शूट है। किसका? Where in the shoot apical meristems changes to floral meristem. जो एपाइकल मेरिस्टेम होता है, जैसे कि ये शूट एपाइकल है, मान लीजिए ये शूट है, है ना, और ये Root था, तो अगर ये Root है और ये शूट है, तो जो शूट एपाइकल मेरिस्टेम है, यहाँ के जो शूट के एपाइकल मेरिस्टेम है, शूट एपाइकल मेरिस्टेम्स, मेरिस्टेम्स क्या होते हैं? वो सेल्स होते हैं जिनके पास कैपेबिलिटी ऑफ सेल डिवीजन होती है। ये किस में मॉडिफाई हो जाते हैं, ये किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, किस में चेंज हो जाते हैं? फ्लोरल मेरिस्टेम में। फ्लोरल मेरिस्टेम में ये कन्वर्ट हो जाते हैं, और फ्लोरल मेरिस्टेम में कन्वर्ट हो जाएँगे, उसके बाद ये क्या बनाते हैं? ये Flower का स्ट्रक्चर बनाते हैं। एक्चुअली Flower होता क्या है? Flower को हम बार बार बोलते हैं इट इज अ कंडेंस्ड और मॉडिफाइड शूट। तो Flower क्या होता है? Flower is a condensed, आप कह सकते हैं कंडेंस्ड है या और मॉडिफाइड शूट, और मॉडिफाइड शूट। अब कंडेंस्ड या मॉडिफाइड शूट का मतलब क्या है? देखिए, जैसे मान लीजिए ये एक Stem है, ठीक है, ये एक शूट है, और इसके ऊपर क्या है? नोड्स हैं, नोड्स एंड इंटरनोड्स हैं। अब इन नोड्स के ऊपर ये जो लीव्स होते हैं, है ना, Flower आपके ब्रांचेज होंगे, वो स्ट्रक्चर्स ना होकर फ्लोरल स्ट्रक्चर्स निकल जाए। जैसे कि मान लीजिए इस फ्लोर आपके नोड पर यहाँ पर क्या निकल गया, आपके पास सेपल आ गया, ठीक है। उसके बाद वाले नोड पर क्या हो जाएँगे, उसके बाद वाले नोड पर मान लीजिए ये पेटल्स हैं, है ना, ये पेटल्स हैं। उसके बाद वाले नोड्स पर आप मान लें थर्ड जो फ्लोरल स्ट्रक्चर है वो क्या है, मान लीजिए मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है स्टैमेन्स, ये स्टैमेन्स हो गए, ठीक है। और इनर मोस्ट जो नेक्स्ट है वो क्या है, मान लीजिए पिस्टिल या कार्पेल हो गया। अब इन सबको अगर हम, इन सारे स्ट्रक्चर्स को अगर हम स्क्वीज कर दें, कंडेंस कर दें, कंप्रेस कर दें, तो हमारा जो स्ट्रक्चर मिलकर आएगा वो एक Flower का आएगा, यानी कि ये रहेगा उसका पेडिसल, यानी कि Flower के डंठल। ये एक स्टोल, एक स्वोलन स्ट्रक्चर होगा, जो जरा सा फूला हुआ स्ट्रक्चर होगा, है ना, और जिस फूले हुए स्ट्रक्चर के साथ सारे फ्लोरल स्ट्रक्चर्स लगे होंगे, जैसे कि आपको यही कैलिक्स लगेगा, ठीक है। उसके बाद आपको मिल जाएंगे, आपने पेटल्स बनाया था, ये पेटल्स मिल जाएंगे, ये रहे आपके पेटल्स, ये पेटल्स मिल जाएंगे। उसके बाद आपके स्टैमेन्स मिल जाएंगे, ठीक है, स्टैमेन्स मिल गए, और ये रहा कार्पेल या पिस्टल। तो कहने का मतलब ये इसका डिफिनेशन, इसकी जस्टिफिकेशन है। ये डायग्राम बनाकर आपको जस्टिफाई किया कि हम क्यों कहते हैं Flower को is a condensed और is a modified shoot. ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है ना। अब बात आती है कि the apex, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये इंटरनोड जो है, ये एनसीईआरटी कहती है internode do not elongate and the axis gets condensed, इसलिए Flower is a condensed shoot बोलते हैं, ठीक है ना। The apex produces different kinds of floral appendages laterally at successive nodes instead of leaves. पत्ती के आधार, यानी कि जो लीव्स होती हैं, पत्तियां होती हैं, उनके जगह पर इनके फ्लोरल अपेंडेजेस बनेंगे। फ्लोरल अपेंडेजेस मतलब जैसे ये था कैलिक्स, कोरोला, है ना, स्टैमेन्स, ये आपके हैं कार्पेल, पिस्टिल, है ना। सो कार्पेल या पिस्टिल दोनों चीज़ें सेम है। When a shoot tip transforms into a flower, it is always solitary. जब भी शूट टिप मॉडिफाई होगा Flower में, सॉलिटरी मतलब एक अकेला फूल बनेगा। The arrangement of flowers on the floral axis is termed as inflorescence. Inflorescence क्या होता है, जैसे कि फ्लोरल कोई एक्सिस है, उस फ्लोरल एक्सिस पर मान लीजिए ये फ्लोरल कोई एक्सिस है, अब इस फ्लोरल एक्सिस पर फूल कैसे प्रेजेंट है, ठीक है, किस तरीके से प्रेजेंट है। एक अकेला फूल खिल गया तो बात ही अलग है, लेकिन अगर बहुत सारे फूल हैं तो वो किस तरीके से अरेंज है एक फ्लोरल एक्सिस पर, उसको हम बोलते हैं inflorescence. Depending on whether the apex gets converted into a flower or continues to grow, two major types of inflorescence we are having, that is racemose and cymose inflorescence. अब racemose और साइमोज इन्फ्लोरेसेंस दो तरह का इन्फ्लोरेसेंस है, यहाँ हम आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए यहाँ पर आपके पास क्या है, racemose inflorescence, ठीक है, ये क्या है, racemose inflorescence, और ये क्या है, है ना, ये उसी का एक एग्जाम्पल है। देखिए अब ये जो racemose inflorescence है, अगर आप देख पा रहे हैं, ये आपकी एनसीईआरटी का ही डायग्राम है, ठीक है। देखिए ये आपके एनसीईआरटी में एक racemose inflorescence बनाया गया है, ठीक है। अब इस racemose inflorescence को अगर आप देखें तो in racemose type of inflorescence the main axis continues to grow, the flowers are borne laterally in an acropetal succession. Continues to grow और दूसरे फ्लावर्स एक्रोपिटल अरेंजमेंट में अरेंज है, इसका मतलब क्या हुआ ये देखिए। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मान लीजिए ये एक मेन एक्सिस है, ठीक है, ये एक मेन एक्सिस है, ठीक, अच्छा देख रहे हैं ये मेन एक्सिस है, मान लीजिए इसका ये मेन एक्सिस हो गया। अब इसके ऊपर कंटिन्यूस टू ग्रो का मतलब ये हुआ, अगर आप इसके टिप को देखें, ठीक है, टिप को अगर आप देखें, so tip is not terminating into flower, ठीक है, चूंकि टिप के ऊपर Flower टर्मिनेट नहीं हो रहा है, ये जो टिप है यहाँ पर कोई भी Flower प्रेजेंट नहीं होता है, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सो इसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस ग्रो, है ना, या इनडेफिनिट ग्रोथ। इसीलिए इसको बोलते हैं it continues to grow because tip is not terminating into a flower, ठीक है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं इनडेफिनिट ग्रोथ, ठीक है, इनडेफिनिट ग्रोथ। इनडेफिनिट का मतलब बिल्कुल नहीं है कि ग्रो करता करता आसमान को छू लेगा, लेकिन डेफिनेट स्ट्रक्चर नहीं बना है, इसलिए डेफिनेट इनडेफिनिट ग्रोथ। दूसरी चीज एक्रोपिटल अरेंजमेंट इसमें होगा। अब एक्रोपिटल अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है, जैसे आप इस लोअर ब्रांच को देखें, जैसे आप इसी में लोअर फूल को देखें, है ना, तो मान लीजिए यहाँ पर फ्लावर्स हैं, ठीक, ऐसे फ्लावर्स हैं, और जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ चलते जाएंगे इसके फ्लावर्स क्या होते जाएंगे, छोटे होते जाएंगे, ठीक है, जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाएंगे वैसे वैसे ऊपर की तरफ छोटे फ्लावर्स होते जाएंगे। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो लोअर Flower है, जो लोअर है, लोअर इज लॉन्गर और यू कैन से बिगर, ठीक है, या बिगर भी कह सकते हैं, और एंड इट इज ओल्डर, ये तो पहले हुआ था। अब जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाएंगे तो लोअर का उल्टा क्या हो गया, अपर। अपर को आप देखें, लॉन्गर का उल्टा या बिगर का उल्टा स्मॉलर, है ना, और ओल्डर का उल्टा यंगर, ये ऐसा होता जाएगा, ठीक है। इस तरह के अरेंजमेंट को हम कहते हैं एक्रोपिटल अरेंजमेंट, एक्रोपिटल अरेंजमेंट। अब ये Flower का अरेंजमेंट है तो स्टेम्स के ब्रांचेस का अरेंजमेंट हो जैसे पाइनस के ट्री में, तो इसको हम क्या बोलते हैं, एक्रोपिटल अरेंजमेंट। एक्रोपिटल अरेंजमेंट का सीधा मतलब होता है कि लोअर जो होगा वो सबसे पहले निकला है और वो बड़ा होगा एज कंपेयर टू, जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे upper is smaller and it is younger, और इसकी वजह से इसका जो शेप आ जाता है वो एक तरह का कोनिकल शेप आ जाता है, ठीक है। ये है एक्रोपिटल अरेंजमेंट साइमोज इन्फ्लोरेसेंस में, ठीक है। अब देखिए आपकी एनसीईआरटी क्या कहती है, In cymose inflorescence, in racemose inflorescence, ठीक है, the main axis continues to grow क्योंकि tip is not terminating into a flower. The flowers are borne laterally at an acropetal succession. Acropetal arrangement में फ्लावर्स प्रेजेंट है और ये आपने racemose inflorescence का देखा। अब हम चलते हैं next, that is the cymose inflorescence. Cymose में देखिए क्या कहती है NCERT. In cymose type of inflorescence the main axis terminates into a flower, hence it is limited in growth. वहां पर क्या था? इनडिफिनिट, यहाँ पर क्या है? लिमिटेड, यानी कि definite. The flowers are borne in a basipetal order. अब बेसिपिटल ऑर्डर का मतलब क्या होता है और पूरे साइमोज में होते कैसे हैं, ये देखिए, ये देखिए जैसे साइमोज इन्फ्लोरेसेंस, ठीक है, इसमें इसने ये कहा कि जो मेन एक्सिस है, है ना, अब आप देख रहे हैं कि टिप पर है, Flower है, tip is terminating into a flower. अगर हम इसको भी ऐसी इस तरीके से बनाने की कोशिश करें तो सपोज कीजिए ये मेन एक्सिस है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको Flower देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि tip is terminating into a flower, tip terminates, terminates into flower, into flower, flower के रूप में टिप टर्मिनेट कर जाता है, ठीक है, पहली चीज। और इसी की वजह से, सो इसी की वजह से इसके पास क्या है, एक डिफिनिट ग्रोथ है, इसके पास क्या है, डिफिनिट ग्रोथ है, डिफिनिट ग्रोथ, ठीक। अच्छा, अब दूसरी चीज देखिए, ये पहला पॉइंट हुआ। सेकेंड पॉइंट क्या है, flowers are present in basipetal order, flowers are present in basipetal order. अब बेसिपिटल ऑर्डर का मतलब क्या है, बेसिपिटल अरेंजमेंट का मतलब क्या है? बेसिपिटल अरेंजमेंट का मतलब ये हुआ कि जो टॉप होगा, है ना, टिप पर, तो टिप पर Flower होगा, पहली चीज, और ये Flower ओल्डर है, और जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाओगे, ठीक है, ये Flower यंगर है, यानी कि ठीक एक्रोपिटल का उल्टा, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो देखिए इसका एक आपके पास जो एनसीईआरटी में डायग्राम दिया हुआ है, ये डायग्राम देख सकते हैं आप, ये देखिए, ये आपको साइमोज इन्फ्लोरेसेंस का एग्जाम्पल है। Main axis is terminating into a flower, ठीक है, और इसके जो ये फ्लावर्स है, और यही ओल्ड Flower है, और ये न्यू फ्लावर्स है, ठीक है, ये न्यू फ्लावर्स है। तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट, क्या कहती है एनसीईआरटी। नेक्स्ट एनसीईआरटी डिस्कस करती है Flower के बारे में कि Flower क्या होता है। ये देखिए, ये सारे इन्फ्लुएंसेस डिस्कस करने के बाद उसके बाद एनसीईआरटी डिस्कस करती है Flower के बारे में, ठीक है। Flower का देखते हैं।
The flower is the reproductive unit in the angiosperms, क्योंकि वेजिटेटिव पार्ट्स थे root, stem and leaves, flower क्या है, रिप्रोडक्टिव यूनिट है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। It is meant for sexual reproduction. ऐसा हम क्यों बोलते हैं ये रिप्रोडक्टिव यूनिट है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसी के थ्रू पॉसिबल है। ठीक है, अब typical flower has four different kinds of floral whorls arranged successively on the swollen end of the stalk called pedicel या थैलेमस एंड रिसेप्टेकल। ठीक है, अब ध्यान से देखिए, पेडिसल किसे कहते हैं? पेडिसल कहते हैं हम फ्लावर के डंठल को। जैसे ये देखिए, ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, जो फ्लावर का जो डंठल है, इसे हम क्या कहते हैं? ठीक है, ये है देखिए, ठीक ना। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इस रिसेप्टेकल की। आप रिसेप्टेकल कह लें, ठीक है, रिसेप्टेकल कह लें या थैलेमस कह लें, बात सेम है। रिसेप्टेकल या थैलेमस दोनों बात सेम है। ये स्वोलन स्ट्रक्चर, ठीक है। अब इसके ऊपर ये जो सेपल्स हैं, एक को आपने बोला सेपल, ठीक है, लेकिन बहुत सारे सेपल एक साथ आ जाएंगे तो आप उनको बोलेंगे calyx. Calyx is the whorls of sepals. उसके बाद अगर आप देखें, ये फर्स्ट फ्लोरल वोल है। उसके बाद आप देखेंगे कैलिक्स के बाद आपके पास आ गए पेटल, ठीक है। पेटल क्या है? एक अकेला पेटल है, लेकिन whorls of petal is called as corolla, corolla, ठीक है। तो आई थिंक कोरोला, ठीक ना। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, ये देखिए यहाँ पर आपके पास है the flower is the reproductive unit in the angiosperm, it is meant for sexual reproduction. A typical flower के पास चार काइंड ऑफ फ्लोरल वोल्स होंगे, ठीक है, किसके ऊपर लगे होंगे? जो कि थैलेमस या रिसेप्टेकल के ऊपर लगे होंगे। These are calyx, corolla, androecium and gynoecium, ठीक है। ये calyx, corolla, androecium and gynoecium होते हैं फोर फ्लोरल वोल। अब कैलिक्स कोरोला कहाँ है, ये देखिए यहाँ पर आई थिंक एक जगह थोड़ी सी, एक सेकेंड, ठीक है ना, कैलिक्स, कोरोला, और यहाँ पर देखिए ये जो स्टैमिन है ना, स्टैमिन के ये टू मेन पार्ट्स हैं, ये है एंथर, ये है एंथर और ये इसका फिलामेंट है। ये देख पा रहे हैं, ये, ये पूरा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर ये फिलामेंट है, और ये जो है ना ये, ये इसका एंथर है। इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं स्टैमिन। एक रहे तो हम स्टैमिन कहते हैं और वोल्स ऑफ स्टैमिन को हम बोलते हैं एंड्रोशियम, एंड्रोशियम, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अगर आप देखें तो ये इनर वाले स्ट्रक्चर, ये है स्टिग्मा, ठीक, stigma, style and ovary, stigma, style, ये स्टाइल एंड ओवरी, ये जो तीनों पार्ट्स मिलकर बनाते हैं पिस्टिल। पिस्टिल कह लें या कार्पेल कह लें, बात सेम है। और पिस्टिल और कार्पेल के वोल्स को हम बोलते हैं गाइनोशियम, गायनोकोलॉजिस्ट याद है ना। अब बात करेंगे इसमें कि जो स्टैमिन एंड्रोशियम है ये क्या है, मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, क्योंकि ये अल्टीमेटली बाद में चल के पॉलन ग्रेन बनाएगा, ठीक है। और ये जो गाइनोशियम है ये क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स है, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पर जिस भी Flower के पास ये चारों पार्ट्स होंगे, है ना, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम, अगर ये चारों पार्ट्स होंगे तो आप कहेंगे कंप्लीट Flower है। इसमें जो जो कैलिक्स एंड कोरोला है, ठीक है, देखिए एक्चुअली कैलिक्स का काम क्या होता है, प्रोटेक्शन। ये काम क्या करवाता है, प्रोटेक्शन का काम करवाता है। When the flower was in bud condition it was protecting the flower. Flower जब कली के फॉर्म में था तो ये प्रोटेक्ट कर रहा था। कोरोला का काम क्या है, अट्रैक्शन। ये पॉलिनेटिंग एजेंट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, तो इसका काम है अट्रैक्शन। तो अगर हम इन दोनों को देखें कि कैलिक्स एंड कोरोला, तो इन दोनों की अगर हम बात करें तो दे आर कॉल्ड एज, यानी कि अगर हम यहाँ लिख लें कैलिक्स, ठीक है, कैलिक्स एंड कोरोला, कोरोला, ठीक है। इसके एक को आपने क्या बोला था, सेपल, अकेले एक को आपने बोला था सेपल, लेकिन इसके वोल को आपने क्या बोला, कोरोला। कैलिक्स एक को आपने बोला था पेटल और इसके वोल को आपने क्या बोला, कोरोला। तो कैलिक्स एक को बोलते हैं, एक ये जो है ये कैलिक्स है, लेकिन इसके वोल को हम बोलेंगे आपका कैलिक्स, ठीक है। तो एक आ गया सेपल और पूरे वोल्स आ गए कैलिक्स, एक आ गया petal, whorls of petal is called as corolla. तो ये आपको याद रखने की जरूरत है कि अगर एक रहता है, एक है ना, अगर एक यूनिट है तो यूनिट अगर सेपल है, ठीक है, तो इसी सेपल के वोल को हम बोलेंगे whorls of sepal is called as calyx, ठीक। उसी तरह ये आपने किया सेकंड, अगर यूनिट है, ठीक है, यूनिट है पेटल, पेटल, तो whorls of petal, of petal is called as corolla. उसी तरह एक है स्टैमिन, लेकिन वोल्स ऑफ स्टैमिन को बोलते हैं एंड्रोशियम। एक है पिस्टिल या कार्पेल, वोल्स ऑफ पिस्टिल और कार्पेल को हम क्या बोलते हैं, गाइनोशियम। तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई। जो कैलिक्स एंड कोरोला है, है ना, इस Flower में अगर आप देखें तो अगर एक कैलिक्स एंड कोरोला की अगर हम बात करें, यानी कि सिर्फ कैलिक्स एंड कोरोला, इन दोनों को हम मिलाकर बोलते हैं कि ये दोनों Flower के नॉन एसेंशियल पार्ट्स हैं, Flower के नॉन एसेंशियल पार्ट्स हैं। नॉन एसेंशियल का मतलब होता है which are not so necessary, which are accessory, they are not so necessary, accessory floral parts हैं। लेकिन अगर हम एंड्रोशियम की बात करें, ठीक है, अगर हम एंड्रोशियम की बात करें, एक सेकेंड, एंड्रोशियम की बात करें या हम गाइनोशियम की बात करें, तो ये male and female reproductive structure, इसको हम क्या कहते हैं? They are essential floral whorls, इनको हम बोलते हैं नेसेसरी, ठीक है, नेसेसरी फ्लोरल वोर्ल्स। इसको आप याद रखेंगे। व्हेन, एक नोट पॉइंट याद रखेंगे, when all the floral parts, जब ऑल फोर फ्लोरल वोल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम, तो ऐसे Flower को हम बोलते हैं कंप्लीट Flower. कंप्लीट Flower उसको हम क्या बोलते हैं? कंप्लीट Flower. अगर इसमें से कोई भी एक मिसिंग हो, if any one is missing, अगर इसमें से कोई भी एक मिसिंग हो, if any one is missing, कोई भी एक मिस हो, एनी वन इज मिसिंग, तो हम Flower को कंप्लीट Flower नहीं बोलते, तब हम क्या बोलते हैं? इनकम्प्लीट Flower, इनकम्प्लीट Flower. ये कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो यूज किए जाएँगे, ठीक है। उसके बाद हम यूज करते हैं एक unisexual flower and bisexual flower, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, ये अपने Flower पढ़ा, अब unisexual flower, sexual and bisexual flower का मतलब समझ लें। देखिए, यूनिसेक्सुअल का मतलब होता है अगर उसके पास कोई एक ही सेक्स ऑर्गन हो, ठीक, जैसे कि या तो मेल, मेल हो या तो फीमेल हो। जैसे कि अगर आपने पपाया का प्लांट देखा होगा, है ना, तो पपाया के पेड़ पर या तो मेल Flower होगा या तो फीमेल, दोनों नहीं होते। तो वैसे Flower को हम क्या बोलते हैं? यूनिसेक्सुअल। लेकिन बाइसेक्सुअल हम किसे बोलते हैं? जिसमें कि फ्लावर्स क्या हो, जिसमें कि मेल एंड फीमेल दोनों फ्लावर्स हो, उसे हम क्या कहते हैं? बाइसेक्सुअल Flower बोलते हैं। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जिसमें कि एक ही Flower हो, एक ही मेल एंड फीमेल में से कोई एक हो, उसे आप क्या कहेंगे अगर सेक्सुअलिटी की बात करते हैं। चलिए लिख लेते हैं, यूनिसेक्सुअल Flower, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। यूनी का मतलब होता है वन सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो, any one sex organ present हो, ठीक है। अच्छा, अगर मेल सेक्स ऑर्गन होगा, यानी कि अगर स्टैमिन प्रेजेंट होगा, इफ स्टैमिन इज प्रेजेंट, तो ऐसे Flower को आप कहते हैं स्टैमिनेट Flower. क्या कहेंगे? स्टैमिनेट Flower, मतलब स्टैमिन बियरिंग Flower को आप बोलते हैं स्टैमिनेट Flower. उसी तरह से दूसरा जो स्ट्रक्चर है, यानी कि अगर फीमेल स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो, यानी कि पिस्टिल या कार्पल प्रेजेंट हो, ठीक है, तो उस Flower को आप क्या कहेंगे? पिस्टिलेट Flower, पिस्टिलेट Flower बोलेंगे, यानी कि पिस्टिल बियरिंग Flower है, यानी कि वो फीमेल Flower है, ठीक है। एग्जाम्पल सबको पपाया, मलबरी, ये सब मिल जाएँगे। उसी तरह से अगर हम बाइसेक्सुअल की बात करें, बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल। तो बाई का मतलब होता है both sex organs, both sex organs, organs are present in the same flower. जैसे कि अगर वहाँ पर मेल एंड फीमेल दोनों प्रेजेंट होंगे तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे कि मेल एंड फीमेल दोनों प्रेजेंट है तो बाइसेक्सुअल हम बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, जैसे कि आपका चाइना रोज, मस्टर्ड, है ना, ये सब क्या है, ये बाइसेक्सुअल है। अब एक बात की जाती है यहाँ पर, अगर आप देखें, देखिए यहाँ पर तो आपको यूनिसेक्सुअल एंड बाइसेक्सुअल डिस्कस किया गया। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ डिस्कस करना था मुझे, मेरे दिमाग से निकल गया, वो ये करना था कि किसी किसी Flower में क्या होता है कि जो in some flowers like lily the calyx and corolla are not distinct. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप, है ना। यहाँ पर मुझे डिस्कस करना चाहिए था बट हमसे नहीं हो पाया, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर आप देखिए इस Flower में तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस किया गया है कि कुछ फ्लावर्स में क्या होते हैं, ये जो सेपल होते हैं, है ना, ये और पेटल्स ये अलग-अलग नहीं होते, बल्कि आप इनको डिस्टिंक्ट नहीं कर पाते, वो फ्यूज स्टेट में होते हैं, आर नॉट डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट। यानी कि अगर आप देखें तो ग्रीन सेपल तो आ रहा है, ऐसे अगर आप देखें तो ग्रीन सेपल तो आ रहा है, ऐसा लगेगा कि ये सेपल ही है, है ना, लेकिन यही चल के आगे क्या हो जाता है, ऐसा लगता है कि ये पेटल का रूप धारण इसने कर लिया, है ना। तो अब ये तो यहाँ पर आप सेपल एंड पेटल्स को तो अलग-अलग कर ही नहीं पा रहे, ये तो डिस्टिंक्ट है ही नहीं। तो इस अस्त-, इस खास स्ट्रक्चर को आप ना सेपल कहेंगे ना पेटल कहेंगे, बल्कि क्या कहेंगे, टेपल कहेंगे, टेपल। अच्छा, अब टेपल है, वोल्स ऑफ सेपल को आप क्या बोलते थे, कैलिक्स बोलते थे। वोल्स ऑफ पेटल को आप क्या बोलते थे, कोरोला बोलते थे। लेकिन वोल्स ऑफ टेपल को आप क्या बोलेंगे, पेरियंथ बोलेंगे, perianth. Whorls of tepal is called as perianth. Example क्या है, आपको अनियन में देखने को मिल जाएगा, आपको लिली में देखने को मिल जाएगा, है ना, आपको ट्यूलिप में भी देखने को मिल जाएगा, ट्यूलिप में, ठीक है। तो इतने सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। ये पॉइंट आप यहाँ देखेंगे, यहाँ लिखा हुआ है lily the calyx and corolla are not distinct and are termed as perianth, ठीक है। यह बात आप याद रखेंगे। अब आगे चलते हैं। देखिए ये सारे पॉइंट हमने डिस्कस कर लिए। कहीं भी किसी पॉइंट पर अगर आपको दिक्कत होगी आप कमेंट सेक्शन का बिल्कुल बेझिझक यूज़ करेंगे, वहाँ आप कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन को पुट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी सिमेट्री को। तो in symmetry the flower may be actinomorphic. अगर हम सिमेट्री की बात करें तो Flower या तो सिमेट्री, अ, पोजेस करेगा या तो नहीं करेगा। अगर वो करेगा तो उसमें एक्टिनोमॉर्फिक हो सकता है या जाइको। देखिए एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है, सबसे पहली चीज़ एक्टिनोमॉर्फिक। एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब होता है, इसका सब पहले सिंबल होता है प्लस विद इन द सर्कल। इसका मतलब होता है कि ये रेडियल सिमेट्री है, रेडियल सिमेट्री इसकी है। रेडियल सिमेट्री का मतलब होता है जैसे आप पिज़्ज़ा को उसके एक प्लेन ऑफ डिवीजन से ज़्यादा प्लेन ऑफ डिवीजन होते हैं जहाँ से आप उसको टू इक्वल हाफ्स में कट कर सकते हैं। जैसे ये देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है, एनसीईआरटी कहती है जैसे कि आपका मस्टर्ड है, देखिए ये जो Flower है ये मस्टर्ड का Flower है, ठीक है। अब आप इसे कहाँ कहाँ से कट कर सकते हैं ये देखें, आप इसे इधर से भी कट कर दें ये टू इक्वल हाफ्स में कट जाएगा, इधर से भी कट कर लें, अब जहाँ से भी कट करेंगे ये टू इक्वल हाफ्स में कट जाएगा, ठीक है। दूसरा जो एग्जाम्पल्स, ये Flower है, ये भी टू इक्वल हाफ्स में कहीं से भी आप कट करें ये इक्वल हाफ्स में कट जाएगा। तो मोर देन टू इसके पास प्लेन ऑफ डिवीजन है जहाँ की ये इक्वल हाफ्स में कट जाएंगे। ये जो आपका Flower था ये कौन सा Flower था, ये Flower था जो आपका, हम्म, ये जो आपका Flower था ये था, यहाँ पर लिखा हुआ है मस्टर्ड, धतूरा एंड चिली। तो ये पहला एग्जाम्पल है मस्टर्ड, ये है आपका धतूरा का, धतूरा, एंड ये जो एग्जाम्पल है ये चिली का एग्जाम्पल है। ये जो एग्जाम्पल आप देख रहे हैं थर्ड जो डायग्राम है ये चिली का है, चिली का है, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हैं ये मस्टर्ड, धतूरा एंड चिली, इन तीनों को आप देखें इनके पास क्या है, एक से ज़्यादा प्लेन ऑफ डिवीजन है जहाँ से ये इक्वल हाफ्स में कट सके। दूसरा जो नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है जाइगोमॉर्फिक। अब जाइगोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है, नेक्स्ट है जाइगोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक। अब देखिए जाइगोमॉर्फिक को हम रिप्रेजेंट करते हैं परसेंट साइन से, इसको हम बोलते हैं रेडियल सिमेट्री, ठीक है। इसे हम कहते हैं रेडियल सिमेट्री, इसे हम कहते हैं बाइलेटरल। तो एक्टिनोमॉर्फिक को आपने क्या बोला, रेडियल, जाइगोमॉर्फिक को क्या बोलते हैं, bilateral, bilateral symmetry. Bilateral का मतलब ये हुआ कि जैसे आप यहाँ देखिए ये Flower किसका है, पी की, पी का है, ठीक है। तो ये जो फूल है ये पी का फूल है, पी Flower है, पी Flower है। पी Flower में आप देख पा रहे हैं, और ये कैशिया है, ये जो है ये कैशिया है, ठीक है। ये देखिए पी, बीन्स एंड गुलमोहर एंड कैशिया। तो सॉरी ये तो है, ये रेड वाला, ये जो गुलमोहर है ये गुलमोहर है, ठीक है। और ये आप देख पा रहे हैं ये पी का है। तो इसमें अगर आप देखें तो इसको कट ऑफ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ एक ही प्लेन ऑफ डिवीजन है जिससे ये टू इक्वल हाफ्स में कट सकता है, सिर्फ एक ही प्लेन ऑफ डिवीजन है। इसमें अगर आप देखें तो एक ही प्लेन ऑफ डिवीजन है जिससे ये टू इक्वल हाफ्स में कट सके, है ना, इसीलिए इसको बोलते हैं बाइलेटरल सिमेट्री या जाइगोमॉर्फिक। अगर इसकी सिमेट्री है ही नहीं तो उसको हम बोलते हैं एसिमेट्रिक, वो बहुत इंपॉर्टेंट। और ये मिलेगा आपको काना के फूल में।
काना का डायग्राम लाना भूल गई। काना आपको जनरली पार्क वगैरह में जहाँ या आप कहीं भी पानी के साइड वाले एरिया में आप देखेंगे तो कुछ कुछ वो गुलमोहर के जैसा दिखता है, बट उसके जो पेटल्स ये दिखते हैं बहुत बड़े बड़े होते हैं और नीचे की तरफ झुके हुए होते हैं, है ना। और पत्तियां उनकी जो होती हैं वो हल्दी के पत्ती की तरह होती है, जैसे हल्दी का लीफ होता है ना बड़े बड़े, वैसी हल्दी के लीफ की तरह ही उसकी भी पत्तियाँ होती हैं। तो ये है काना। काना में सिमेट्री होती ही नहीं है। तो यहाँ हमने बात किया सिमेट्री को लेकर। सिमेट्री है, ठीक है, तो कैसी है? अगर उसकी रेडियल सिमेट्री है, जैसे कि मस्टर्ड, धतूरा, चिली में जो आपके पास डायग्राम है, तो उसको दिखाते हैं हम प्लस विद इन द सर्कल। ये हमें काम आएगा, जो सिंबल लिख रहे हैं ये जब हम फ्लोरल फॉर्मूला लिखेंगे तब हम हमारे काम आएगा। जाइगोमॉर्फिक का मतलब होता है बाइलेटरल सिमेट्री, इसका सिंबल होता है परसेंट का साइन। अब देखिए, अब यहाँ हम बात करते हैं इसमें, जैसे कि यहाँ पर अगर आपने देखा, यहाँ देखिए, यहाँ पर जैसे हम डिस्कस करें तो Flower ट्राईमेरस, टेट्रामेरस या पेंटामेरस भी हो सकते हैं। अब ट्राई पेंटा इसका मतलब क्या है, ठीक है, यहाँ देखिए, अगर हम बात करते हैं ट्राई यानी कि सब कुछ क्या होगा, मल्टीपल ऑफ थ्री। या तो ये देखिए एक, दो और तीन, या तो तीन पेटल्स ऐसे हैं, या तो आप इस सेकेंड डायग्राम में देखें, ये एक वोल में आपके पास एक, दो, तीन है और नेक्स्ट वोल में यानी कि नेक्स्ट वाले लाइन में अगेन फिर वन, टू एंड थ्री है। या तो थ्री हो या तो मल्टीपल ऑफ थ्री है, है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ट्राईमेरस। टेट्रामेरस, टेट्रामेरस में क्या होता है, चार, जैसे कि वन, टू, थ्री, फोर, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं टेट्रामेरस है। पेंटामेरस, पेंटा का मतलब होता है पांच, तो पांच आप देख पा रहे हैं वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, तो यहाँ पर है पेंटामेरस, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बात करती है एनसीईआरटी की फ्लावर्स विथ ब्रैक्ट्स, ठीक है, और ब्रैक्ट क्या होता है, reduce leaf found at the base of the pedicel are called as bracteate. तो जिनके पास ब्रैक्ट होगा, तो आप देखें यहाँ पर अगर इस Flower को अगर आप देखें तो यहाँ पर ब्रैक्ट है, ये जो देख पा रहे हैं ये बोगनविलिया का फूल है। तो बोगनविलिया के फूल में आपको दिखता है इतने बड़े से, ये एक्चुअली फूल नहीं है, इसका फूल ये इतना ही छोटा वाला हिस्सा है, ये Flower है, ठीक है। चूंकि ये इतना छोटा है और इंसेक्ट से पॉलिनेट होना है, इसके पास नेक्टर भी नहीं होता है, बहुत अच्छे कुछ सुगंध भी नहीं होता है, तो क्यों कोई आएगा इसके पास, इसके पास कुछ भी नहीं है, ना Flower इस अट्रैक्टिव है, ना ही इसके पास नेक्टर है। तो पॉलिनेटिंग एजेंट को अट्रैक्ट करने के लिए इसके पास क्या हो जाता है, जो नियर बाई जो लीव्स होते हैं, ठीक है, जो पेडिसल्स के होते हैं, बेस ऑफ द जो लीफ होते हैं, जो पेडिसल के पास होते हैं, वो क्या होते हैं, ब्राइटली कलर्ड हो जाते हैं। ऐसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं ब्रैक्ट, और इस तरह के Flower को हम बोलते हैं ब्रैक्टिएट Flower, ठीक है। So if flower is not showy, not attractive, it is not having nectar, then the leaves near by the pedicel, जो पेडिसल के नियर बाई जो लीव्स होते हैं, दे बिकम अट्रैक्टिव, वो अट्रैक्टिव बन जाते हैं और उनको हम बोलते हैं ब्रैक्ट, जैसे कि बोगनविलिया में आप देखते हैं। अगर ब्रैक्ट नहीं है तो हम बोलेंगे ई ब्रैक्टिएट, अगर खुद फूल ही कलरफुल है, ठीक है, अब जैसे रोज में कोई जरूरत नहीं है ब्रैक्ट की, तो वहां पर ई ब्रैक्टिएट है।
अच्छा, यहाँ पर हमने देखा इसके इस trimerous, tetra, penta and bracteate, ebracteate का मतलब। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पर बात किया गया है इसके सुपीरियर एंड इंफीरियर ओवरी को लेकर। इस चीज़ को बहुत ध्यान से देखेंगे, 2019 में तीन क्वेश्चन सिर्फ इसी पेज से आए हुए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखें, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ए डायग्राम जो है ये एक हाइपोगाइनस ओवरी का है, ठीक है, हाइपोगाइनस। जो बी एंड सी डायग्राम, ये जो बी एंड सी है ये पेरीगाइनस के लिए है, और डी जो डायग्राम है ये ईपीगाइनस के लिए। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि हाइपो, पेरी एंड ईपी इसका मतलब क्या है। बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज ये करते हैं, वो क्या समझते हैं, देखिए वो समझते हैं कि हाइपो का मतलब तो बिलो है। देखिए ध्यान से समझ लिए, सबसे पहली बात कि इस हेडिंग को हम आपको समझ लेंगे तो ये तीनों चीज़ें समझ में आ जाएंगी। हेडिंग क्या है, अरेंजमेंट ऑफ, अरेंजमेंट या पोजीशन, आप बेटर होगा पोजीशन कह लें, बेटर होगा आप यहाँ पर पोजीशन कह लें, ठीक है, ध्यान से देखें। चलिए पोजीशन कह लेते हैं, position of other floral whorls, other floral whorls with respect to ovary. अब ध्यान से देखिए, ये हेडिंग है कि on the basis of position of other floral whorls with respect to ovary, ovary के रिस्पेक्ट में अदर फ्लोरल वोल कैसे हैं, ठीक है, ये वो डिस्कशन है। यानी कि अगर हम बात करें हाइपोगाइनस, हाइपोगाइनस, ठीक है, इसका मतलब हाइपो का मतलब क्या होता है, बिलो, ठीक, बिलो कौन है, बिलो अदर फ्लोरल वोल्स है, जो अदर फ्लोरल वोल्स हैं वो बिलो है, other floral whorls are below, ठीक है, अदर फ्लोरल जो कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम है ये बिलो है, किसके, अदर फ्लोरल वोल्स ये बिलो है। तो ऑब्वियस सी बात है जो ओवरी होगी वो क्या हो जाएगी, वो तो सबसे अबव टू ऑल हो जाएगी, ovary is above to all, above to all हो जाएगी। इसका मतलब ओवरी क्या हो जाएगा, सुपीरियर, भाई अबव टू ऑल है तो सुपीरियर, और सुपीरियर ओवरी को हम दिखाते हैं कि ओवरी सबसे ऊपर है और सारे इससे नीचे हैं, इस लाइन को बताते हैं सारे इससे नीचे हैं। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए, अगर हम बात मान लीजिए हम बात करते हैं ईपीगाइनस की, ईपीगाइनस की, ठीक है, ईपीगाइनस, तो ईपी का मतलब क्या हुआ, ईपी का मतलब होता है, ठीक है, एबव, एबव, तो एबव कौन है, अदर फ्लोरल वोल्स है, अदर फ्लोरल वोल्स है, ठीक है। इसका मतलब ओवरी कहाँ है, अदर फ्लोरल वोल्स अगर एबव है तो ओवरी कहाँ है, यानी कि ovary is below to all, ovary is below to all, यानी कि ओवरी सबसे नीचे है, यानी कि ओवरी क्या हो गया, इंफीरियर, इंफीरियर। इंफीरियर ओवरी को हम कैसे दिखाते हैं? जी लिख दिया और जी को सबसे नीचे कर देते हैं, यानी कि इसके सर के ऊपर एक लाइन लगा देते हैं। उसी तरह हम बात करते हैं पेरीगाइनस की। अब पेरीगाइनस क्या होगा, ये देखें, पेरीगाइनस क्या होगा, पेरीगाइनस। अब पेरीगाइनस भाई सुपीरियर और इंफीरियर तो हो गया, तो ऑलमोस्ट जो सारे फ्लोरल वोल्स हैं वो almost lie on same plane या some lie above and some lie below, और जिसकी वजह से ओवरी को ना ही आप क्लियरली सुपीरियर कह सकते हैं ना ही इंफीरियर कह सकते हैं, इसे हम हाफ वर्ड लगा देते हैं, हाफ सुपीरियर, या आप हाफ इंफीरियर भी कह सकते हैं, किसी से सुपीरियर है किसी से इंफीरियर है, हाफ इंफीरियर भी कह सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको बात समझ में आ जाएगी। यहाँ देखिए ये हाइपोगाइनस है, हाइपोगाइनस मतलब क्या हो गया, इसका मतलब सारे फ्लोरल वोल्स ओवरी से बिलो है, यानी कि ovary is lying above to all, यानी कि सुपीरियर ओवरी हो जाएगा। यहाँ पर ओवरी क्या हो जाएगी, सुपीरियर। इससे रिलेटेड आप डायग्राम देखें, यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है ये जैसे कि ओवरी है और सारे फ्लोरल वोल्स इससे नीचे ही लाई कर रहे हैं, है ना, ये ओवरी सबसे ऊपर है, ये ओवरी सबसे ऊपर है, तो ये सुपीरियर। यहाँ देखिए अगर डी डायग्राम में देखें, डी में क्या है, ओवरी सबसे बिलो है और यही यहाँ पर दिखाया गया है, ये जो ओवरी है ये सबसे बिलो है, सबसे बिलो है, यानी कि ये ओवरी क्या हो गया, इंफीरियर, इंफीरियर। ये बीच का देखें आप, ये है रोज का, रोज, रोज का डायग्राम। अगर आप देखें यहाँ पर तो almost lie on the same line या कुछ अबव कुछ बिलो, तो ना ही आप कंप्लीटली सुपीरियर कंप्लीटली इंफीरियर कहेंगे, बल्कि कहेंगे हाफ सुपीरियर हाफ इंफीरियर। ये देखें अब हाइपो का एग्जाम्पल्स क्या क्या है, यहाँ पर एग्जाम्पल्स क्या है। In hypogynous flower the gynoecium occupies the highest position, ovary is superior. Example mustard, China rose, brinjal. Example क्या है, mustard, China rose, brinjal. Second है आपके पास पेरीगाइनस। पेरीगाइनस में क्या है, पेरीगाइनस में है कि almost lie on the same line और on the same plane. So क्या है, flower are located on the rim of the thalamus almost at the same level. इसको क्या बोला, पेरीगाइनस, यानी कि हाफ सुपीरियर या हाफ इंफीरियर। कहाँ मिलेगा, प्लम, पीच एंड रोज, ये मिलेगा प्लम, पीच एंड रोज में। थर्ड है आपके पास ईपीगाइनस। ईपी मतलब inferior ovary. Example cucumber, guava, ray florets of sunflower. तो ये एग्जाम्पल है cucumber, cucumber, guava, ray florets of sunflower, ray florets of sunflower. Ray florets of sunflower आपको पता है क्या होता है, रे फ्लोरेट्स ऑफ सनफ्लावर पता है क्या होता है? रे फ्लोरेट्स होता है जैसे कि अगर आप सनफ्लावर देखें तो आपको बीच में आपको ब्राउन कलर के ऐसे नजर आते हैं, है ना, और किनारे किनारे आपको नजर आते हैं, उसको बोलते हैं डिसफ्लोरेट। और किनारे किनारे आपको कुछ येलो कलर के इस तरह से नजर आते हैं ना, ये ऐसे, ऐसी फूल होता है ना सनफ्लावर का। सनफ्लावर एक इन्फ्लोरेसेंस है। ये जो येलो वाला है इसको आप बोलते हैं ray florets of sunflower. I think ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, यही पार्ट इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आपके पास parts of a flower. Flower के कितने पार्ट्स होते हैं और उनका क्या-क्या कंडीशंस होते हैं, ये बहुत ध्यान से देखेंगे। Parts of a flower, each flower normally has four floral whorls. ये हम कंप्लीट फ्लावर की बात करते हैं तो उसमें क्या होगा, एक चार फ्लोरल वोल्स होंगे। कौन कौन से? Calyx, corolla, androecium and gynoecium, ठीक। कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम, ये चार होगा, हम कंप्लीट फ्लावर कहेंगे। अब ये जो कैलिक्स है ये किस किस कंडीशन में हो सकते हैं, कैलिक्स देखें, ये जो कैलिक्स है it is the outermost pole. आप देख पा रहे हैं कैलिक्स सबसे बाहरी है, है ना। यहाँ पर देखें ये कैलिक्स है जैसे रोज के केस में। तो क्या करता है ये, ये काम करता है कि ये जब फ्लावर जब बर्ड कंडीशन में था इसको वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहा था। So it is the outermost floral whorl and the members are called sepals. एक मेंबर को आप सेपल कहेंगे, वोल्स ऑफ सेपल को आप बोलेंगे calyx. Generally sepals are green, leafy structure होता है ना, ये देख रहे हैं आप, सेपल्स ग्रीन कलर के होते हैं, leaf like structures and protect the flower in the bud stage. जब फ्लावर बर्ड था तो ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहा था। अब देखिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको ध्यान देना चाहिए। The calyx may be gamosepalous. Gamosepalous मतलब कैलिक्स आर यूनाइटेड। ये देखिए, ये कैलिक्स आप गिन पा रहे हैं इसमें कि कितने सेपल्स हैं? नहीं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो सारे कैलिक्स क्या है, आपस में यूनाइटेड है। तो इस यूनाइटेड कैलिक्स को हम क्या बोलते हैं, गैमोसेपलस। गैमो, गैमो मतलब यूनाइटेड। कौन यूनाइटेड है? सेपल्स यूनाइटेड है, यूनाइटेड सेपलस कंडीशन। गैमो का मतलब होता है यूनाइटेड, है ना, एक साथ वो फ्यूज्ड है, सेपल्स फ्यूज्ड है, ठीक। उसके बाद होता है पॉलीसेपलस। पॉली का मतलब सेपल्स आर फ्री। जैसे कि आप इस रोज में देखें, ये सेपल, ये सेपल, ये सेपल, सारे क्या है, फ्री हैं। तो जो सेपल्स फ्री होंगे उनको हम बोलते हैं पॉलीसेपलस। पॉलीसेपलस, ठीक है। पॉली का मतलब होता है free sepals, sepals are free. तो आप देख पा रहे हैं यहाँ रोज में किस तरह से फ्री है। नेक्स्ट आता है कोरोला। कोरोला के लिए क्या इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है? Corolla, corolla is composed of petals. एक को पेटल बोलेंगे और पूरे वोल्स ऑफ पेटल्स को बोलते हैं corolla. Petals are usually brightly coloured to attract the insect for pollination. इनका काम है mainly attraction for pollination. Like calyx, corolla may be also free like gamopetalous and united, that is polypetalous. अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जैसे सेपल्स था, सेपल जैसे कि यूनाइटेड थे, है ना, यानी कि गैमोपेटलस।
और सेपल की तरह ये भी यूनाइटेड हो सकता है, तो हम क्या बोलेंगे, गैमोपेटलस। तो यहाँ देखिए आप इस फ्लावर में देख पा रहे हैं, यहाँ पर पेटल्स ना आप गिन तो पाएंगे बट यूनाइटेड है, आप अलग अलग नहीं ले पाएंगे। तो यहाँ पर पेटल्स यूनाइटेड है, इनको हम बोलेंगे गैमो। गैमो वर्ड आता है यूनाइटेड के लिए। कौन यूनाइटेड है, पेटल्स, तो यूनाइटेड पेटल्स यानी कि गैमोपेटलस। तो गैमो का मतलब होता है यूनाइटेड। कौन यूनाइटेड है, पेटल्स यूनाइटेड है। यहाँ आप देखिए जैसे लोटस के केस में, रोज के केस में जो कोरोला होते हैं वो क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, आप गिन सकते हैं इन्फेंट, है ना, वो यूनाइटेड नहीं होते। आप एक तोड़ेंगे तो दूसरे किसको किसी को हार्म नहीं होगा। तो इनको हम बोलते हैं पॉलीपेटलस, पॉलीपेटलस यानी कि जो पेटल्स है वो क्या है, फ्री है, they are not united, free petals, ठीक, फ्री पेटल्स। तो I think gamosepalous united sepal, polysepalous free sepals, gamopetalous united petals, polypetalous free petals. इसके बाद हम बात करते हैं एस्टिवेशन की, ठीक है। एस्टिवेशन में अगर हम देखें, ठीक, तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखें आप, आप सोच रहे होंगे कि मैम ने एंड्रोशियम गाइनोशियम नहीं बताया, इसलिए कि हम इस सेशन में सिर्फ कैलिक्स एंड कोरोला को लेकर बात करेंगे। एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम का हम सेपरेट डिस्कशन करेंगे जो सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स है, ठीक है, उनकी ब्रीफ स्ट्रक्चर्स हमें डिस्कस करनी है, उसको हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे, ठीक है। नाउ अब हम बात करते हैं नेक्स्ट यहाँ पर, तो इसकी हम एस्टिवेशन की बात करते हैं। नेक्स्ट इज एस्टिवेशन, ठीक है। अब एस्टिवेशन को अगर हम देखें, यानी कि क्या होता है aestivation, it is the mode of arrangement of sepals और petals in floral bud with respect to other members of the same whorl in is known as aestivation. मतलब सेपल्स या पेटल्स जब बड स्टेज में किस तरीके से अरेंज थे, वो आपस में टच कर रहे थे लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहे थे, या ओवरलैप कर रहे थे, किस तरीके से अरेंज थे, उन्हीं आधार पर हम बात करते हैं कि उसी को हम बोलते हैं एस्टिवेशन। अब जैसे कि एग्जाम्पल ये एनसीईआरटी में आपके दिया हुआ है, velvet, twisted, imbricate and vexillary, है ना। अब ये चारों जो डायग्राम दिए हुए हैं आपके पास, ये समझाने के लिए हम आपके पास आपको दिखाते हैं कि जैसे आप वेलवेट देखें, वेलवेट में क्या बताया जा रहा है ये देखें, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वेलवेट, वेलवेट ये वाला है, है ना, ये वेलवेट है। अब वेलवेट का मतलब क्या है, देखिए ये जैसे मान लीजिए सेपल्स हो या पेटल्स हो, the margins they can touch, ये टच कर सकते हैं लेकिन ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, है ना, एक वो दूसरे के ऊपर चढ़ नहीं रहे हैं, ओवरलैप नहीं कर रहे हैं। So margins that is the appendages, ठीक है। तो यहाँ पर वेलवेट में है, if one of the appendage, ठीक है, तो यहाँ पर वेलवेट में अगर आप देखें, यहाँ पर है when sepals और petals in a whorl just touch one another at the margin without overlapping, देख रहे हैं विदाउट ओवरलैपिंग। एग्जाम्पल क्या है, कैलोट्रॉपिस में it is said to be velvet aestivation. तो वेलवेट एस्टिवेशन जैसे कि आप कैलोट्रॉपिस में देख पा रहे हैं, तो जैसे हम यहाँ पर आपके लिए एक डायग्राम लेकर आए हैं, है ना, ये रियल डायग्राम लेकर आए हैं आपको समझाने के लिए कि ये जो एग्जाम्पल है ना, ये कैलोट्रॉपिस है, कैलोट्रॉपिस है ना, कैलोट्रॉपिस आपने देखा होगा, ठीक है ना। अब ये जो कैलोट्रॉपिस का आप ये मार्जिन देखें, क्या ये मार्जिन एक दूसरे को ओवरलैप कर रहा है? आंसर इज नो, है ना, ये सिर्फ टच कर रहा है लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहा है, तो इसको आप क्या बोलेंगे, वेलवेट एस्टिवेशन। देख पा रहे हैं, ये वेलवेट एस्टिवेशन, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है second, that is twisted aestivation. तो ये क्या है, if margin of the appendage overlaps that of the next one and so on, यानी कि one side in one side out, one side in one side out, एक साइड इस तरह से है, अब ये साइड है ना, अब ये साइड क्या करे, इसको ओवरलैप कर रहा है, अब ये इन है लेकिन ये आउट हो जाएगा, अब ये दूसरे को ओवरलैप करेगा, फिर ये दूसरे को ओवरलैप करेगा, फिर ये इसको ओवरलैप करेगा, इस तरह से। इसको आप क्या बोल रहे हैं, वन साइड इन। अब अगर ये इन है तो ये इसका आउट है, अगर ये इसका इन है तो ये इसका आउट है, तो one side in one side out, one side in one side out. इस तरह के एस्टिवेशन को बोलते हैं ट्विस्टेड एस्टिवेशन। कहाँ मिलेगा, जैसे कि lady finger, cotton and China rose में मिलेगा। आपके लिए एक डायग्राम लेकर आए हैं चाइना रोज, जैसे कि आप यहाँ देखें ये क्या है, चाइना रोज, चाइना रोज। आप देखें यहाँ पर ये ओवर, ये ऊपर है तो ये क्या है, ये ओवरलैप हो रहा है, ये ओवरलैप कर रहा है तो एक साइड ओवरलैप हो रहा है, ट्विस्टेड एस्टिवेशन। तो आई थिंक ये भी क्लियर हो गया। अब बात करते हैं next, that is imbricate ventilation. ये देखिए इम्ब्रिकेट क्या होता है aestivation. In cassia and gulmohar there is no any particular, not in a particular direction, कोई भी पर्टिकुलर डायरेक्शन हो ही ना, कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट हो ही ना, है ना। कोई कंप्लीटली आउट है, देखिए कंप्लीटली आउट है, ये कंप्लीटली इन है, है ना, कंप्लीटली इन है, ये one side out one side in, कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट नहीं है, उसको हम बोलते हैं इम्ब्रिकेट। अगर नो पर्टिकुलर अरेंजमेंट लिखा रहे तो वो होता है इम्ब्रिकेट। एग्जाम्पल क्या है, कैशिया एंड गुलमोहर। आपके पास ये जो ड्राइंग आई है, ये जो डायग्राम है, ये है गुलमोहर के फूल का। गुलमोहर आपने देखा होगा, बहुत ही आसान सा कॉमन सा प्लांट होता है गुलमोहर। अब इसमें देखिए ये कंप्लीटली आउट है, ये one side in one side out, completely out one side, तो कोई पर्टि-, ये कंप्लीटली आउट, कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट है ही नहीं, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, यानी कि नो पर्टिकुलर अरेंजमेंट। तो अगर नो पर्टिकुलर अरेंजमेंट दिया हो तो वो आता है आपका इम्ब्रिकेट के अंदर। अब बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वैक्सिलरी। वैक्सिलरी एस्टिवेशन देखिए इसमें क्या होगा। वैक्सिलरी एस्टिवेशन में क्या होता है कि इसमें पांच पेटल्स होंगे, जैसे कि पी एंड बीन्स एक सा एग्जाम्पल है, हमने पी एग्जाम्पल आपके पास लेकर आए हैं। ये पी बीन्स का भी ऐसा ही फूल होता है। यहाँ पर अगर आप देखें तो इसके पास पांच पेटल्स होंगे। The largest is the standard, ये जो लार्जेस्ट है इसको आपने क्या बोला, स्टैंडर्ड बोला, स्टैंडर्ड, ये लार्जेस्ट है।
कितना है? सिर्फ एक। उसके बाद टू, अब उसके बाद क्या होगा? Overlaps the two lateral petals called the wings. ये जो दो है, है ना, ये जो दो है इनको आप बोलते हैं विंग्स। विंग्स ये कितने हैं? दो है। और सबसे अंदर which in turn overlaps the two smallest anterior petals, इसको आप क्या बोलते हैं? कील। ये जो सबसे छोटे वाले हैं ये क्या है? ये कील है, सबसे स्मॉलेस्ट। ये कितने हैं? दो है, ठीक है। This type of aestivation is also known as vexillary और पैपिलियोनेसियस एस्टिवेशन। ये एग्जाम्पल है पी का। जैसे आप देखें यहाँ पर रियल डायग्राम, ये है आपका ये बड़ा वाला स्टैंडर्ड, ये जो आ गए आपके पास विंग, और ये छोटा सा अंदर कील, ठीक है। तो ये है वैक्सिलरी एस्टिवेशन। तो अब चलते हैं एनसीईआरटी को देखते हैं। इसमें इसने Flower को डिस्कस किया, उसके बाद इसने एक्टिनोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक, एसीमेट्री, पेंटामेरस, ये सब हमने डिस्कस किया है। उसके बाद हमने हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपीगाइनस डायग्राम के साथ डिस्कस किया है। और हमने पार्ट्स ऑफ Flower में कैलिक्स एंड कोरोला को आज डिस्कस किया, और उसमें हमने ये पॉइंट्स डिस्कस किए एस्टिवेशन वाले, ठीक है, ये भी हमने डिस्कस किया है। होप सो आपको क्लासेस समझ में आ गई। अगर आपको क्लासेस समझ में आती हैं आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि कैसी लगती है आपको क्लासेस। देखिए अगर आप पढ़ेंगे बट आप बताएँगे नहीं तो टीचर को भी अच्छा नहीं लगेगा, समझ में भी नहीं आएगा, है ना, कि आपको समझ में आती हैं या नहीं आती हैं। क्योंकि जब आप पढ़ते हैं तो हम आपको देख नहीं पाते कि आपके रिएक्शंस कैसे हैं, आपको समझ में आ रही हैं चीज़ें, तो उसके अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशंस भी की जा सकती हैं। अब यहाँ पर, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। और जब भी आप पढ़ाई कर रहे हैं तो अपने साथ एनसीईआरटी बुक लेकर पढ़ेंगे तो ये पढ़ना और बहुत आसान हो जाएगा और इंटरेस्टिंग तो खैर है ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, क्योंकि इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम। इसके अंदर हम प्लेसेंटेशन भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर आएगा एक डिस्कशन आपके लिए फ्रूट एंड सीड को लेकर। फिर आपका ये मॉर्फोलॉजी पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। Flower के पूरे के पूरे फ्लोरल डायग्राम, उसकी फैमिलीज को डिस्कस करेंगे। तो इसके कम से कम दो तीन वीडियोज़ और आएँगे, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक take care and bye bye.